अब हम देखने जा रहे हैं concept of default argument. Let me save the project file. अब यहाँ पे मैं सिंपल एक वॉइड ऐड फंक्शन बना रहा हूँ, simple A B C D E. Okay, तो बेसिकली मैंने जो फंक्शन बनाया ऐड का, उसके अंदर टोटल पाँच आर्ग्यूमेंट है। अब मैं उसको ऐड कर रहा हूँ, तो देखो यहाँ पे endl addition is equals to क्या लिखूँगा मैं, आप सबको पता है addition is equals to A plus B plus C plus D plus E. मैंने पाँच आर्ग्यूमेंट, मतलब नहीं, पाँच आर्ग्यूमेंट जो डाली है उसका मैं एडिशन कर रहा हूँ। अब मैं मेन में जा रहा हूँ, मेन में से मैं ऐड को कॉल कर रहा हूँ। ऐड के अंदर one two three four five, okay, simple मैंने वैल्यू पास की। ओके, वन जो है वो ए में जाएगा, टू जो है वो बी में जाएगा, थ्री जो है वो सी में जाएगा, फोर जो है डी में जाएगा और फाइव जो है ई में जाएगा। Now let me run simple program, नहीं वो एडिशन होके हमें डिस्प्ले कर देगा। देखो एडिशन फिफ्टीन आया, आप सबको पता है इसका एडिशन फिफ्टीन आया, राइट। अब यहाँ पे हम चलते हैं, एडिशन फिफ्टीन आया। अब मुझे यहाँ पे ऐड में वन कॉमा टू लिखना है। अब मैं add one comma two comma three लिखूंगा। अब यहाँ पे add one comma two comma three comma four लिखूंगा। अब मैं जब रन करने जा रहा हूँ तो ऑब्वियस वो मुझे एरर बताएगा कि यार वन टू कैसे आप पास कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे तो पांच आर्ग्यूमेंट है, तो आप दो कैसे पास कर सकते हो। तो यही कंसेप्ट के अंदर मैं यूज़ करने जा रहा हूँ डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट। देखो डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट मतलब क्या, तो यहाँ पे आप जब कोई भी आर्ग्यूमेंट बनाते हो वहाँ कुछ भी वैल्यू दे देते हो, it's not necessary कि ज़ीरो ही देना है, आप टेन दे दो, हंड्रेड दे दो, जो भी देना है आप दे सकते हो। ओके, तो यहाँ पे मैं ज़ीरो लिख रहा हूँ और रूल ऐसा है कि जब भी आप डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट दो तो राइट हैंड साइड से दो, और जब कोई भी आर्ग्यूमेंट डिफ़ॉल्ट हो तो उसकी नेक्स्ट आर्ग्यूमेंट भी डिफ़ॉल्ट होनी चाहिए। तो आउट ऑफ फाइव आपको दो आर्ग्यूमेंट, तीन आर्ग्यूमेंट डिफ़ॉल्ट देनी है, तो आप ए बी सी को दोगे तो डी को भी आपको कंपलसरी देना ही पड़ेगा। क्यों? क्योंकि एक भी आर्ग्यूमेंट डिफ़ॉल्ट है तो उसकी नेक्स्ट आर्ग्यूमेंट भी क्या होगी, डिफ़ॉल्ट। तो आप वो ए बी सी को दोगे तो डी ई को भी करना पड़ेगा। इंस्टेड ऑफ that हम लास्ट में जो तीन है उसको ही देंगे। अब देखो होगा क्या, तो यहाँ पे एग्जांपल समझते हैं। सबसे पहले ये ऐड का, तो वन जो है वो ए में जाएगा, टू जो है वो बी में जाएगा, तो सी और डी की बाय डिफॉल्ट वो वैल्यू क्या ले लेगा, जीरो जीरो जीरो, मतलब one plus two plus zero zero zero. Okay, अब सपोज लास्ट केस में वन टू थ्री फोर गया तो वन किस में जाएगा, ए में, टू किस में जाएगा, बी में, सी किस में मतलब थ्री किस में जाएगा, सी में, फोर किस में जाएगा, डी में। तो ई की वो बाय डिफॉल्ट वैल्यू जीरो ले लेगा। Is it clear? मतलब जब आप पास करोगे तो वैल्यू हमारी लेगा, नहीं पास करोगे तो जीरो वैल्यू लेगा। मतलब इन this case ये ऐड में one two three four five, तो ए में क्या चला जाएगा वन, टू में क्या चला जाएगा बी, सी में क्या चला जाएगा थ्री, फोर किस में चला जाएगा डी, फाइव किस में चला जाएगा ई। मतलब हमने वैल्यू पास की तो वो वैल्यू ले लेगा, पर नहीं पास करोगे तो वो डिफॉल्ट वैल्यू जो हमने रखी है वो ले लेगा। Let's see, आउटपुट प्रॉपरली आ गया fifteen three six okay according to our जो भी हमने वैल्यू पास किया उसके अकॉर्डिंग टू देखो आउटपुट आ गया वन कॉमा टू तो थ्री आ गया one comma two comma three तो सिक्स आ गया। ओके तो हमने नहीं पास की तो उसने ज़ीरो वैल्यू ले ली। इज़ इट क्लियर तो this is called default argument okay जब आप पास ना करो तो वैल्यू ले ले, उसको बोलते हैं डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट।